Hi guys, welcome back to Java project development series. This is our lecture number 11 और ये हमारा फाइनल लेक्चर है हमारी बेसिक क्रूड एप्लीकेशन का, जिसके बाद हम अपने मेन Project Development पे शिफ्ट हो जाएंगे और उसको स्टार्ट करेंगे। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं जीयूआई स्क्रीन डिजाइनिंग के बारे में, जो ऑलरेडी आपको आता है स्विंग देखने के बाद। प्लस हम बात करेंगे कैसे इनपुट्स को वैलिडेट करते हैं इससे पहले कि वो डेटाबेस पे सेंड करे जाएं, और कैसे फ्रंट एंड यानी जीयूआई से बैक एंड यानी डेटाबेस, डाओ या पोजो को कॉल करा जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी एप्लीकेशन का आखिरी पार्ट, जिसके बाद जैसा मैंने कहा नेक्स्ट वीडियो से हम शुरू करेंगे अपना एक्चुअल Project Development.
चलिए तो बढ़ते हैं आगे। अब लास्ट लेक्चर में अपन ने बैकएंड से रिलेटेड चीजें कर ली थी। हमने कनेक्शन ओपन कर लिया था, कनेक्शन का कोड लिख लिया, डाओ बना ली, पोजो डिजाइन कर ली। अब आज हमें इन्हें फ्रंट एंड के साथ करना है कनेक्ट। तो जो आपका पहला फॉर्म यूजर के सामने लॉन्च होगा वहां से अपन डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। और जो आप पहली स्क्रीन यूजर को दिखाएंगे वो है ऑप्शंस फ्रेम की स्क्रीन। जैसा आपको याद होगा इसमें हमें मल्टीपल एक्टिविटीज करनी है। सबसे पहला टास्क है हमारा कि हम ये चेक करेंगे कि कोई भी रेडियो बटन यूजर ने सेलेक्ट करा भी है कि नहीं करा है। अगर कोई भी रेडियो बटन यूजर ने सेलेक्ट नहीं करा है तो हमारा कोड यूजर को रेडियो बटन सेलेक्ट करने का पॉपअप देगा। अगर यूजर ने इनमें से कोई एक रेडियो बटन सेलेक्ट करा है तो फ्रेम उस पर्टिकुलर एक्शन को परफॉर्म करेगा, जिसमें से तीन ऑप्शंस में तो वो अगले फ्रेम पे जाएगा और एक ऑप्शन पे एप्लीकेशन को हम लोग टर्मिनेट करेंगे। अब इससे पहले कि हम इसकी कोडिंग लिखना स्टार्ट करें, एक और जरूरी चीज जो आपको इसके एग्जीक्यूशन पे नजर आएगी, कुछ नजर आ रहा है आपको इस फ्रेम में खास कुछ स्पेशल नजर आ रहा है इस फ्रेम में जो अभी तक हमने डिस्कस नहीं करा है? जो इसका मैक्सिमाइज बटन है वो गौर से देखिए डिसेबल्ड है। सिर्फ मैक्सिमाइज ही डिसेबल्ड नहीं है बल्कि यूजर इस फ्रेम को स्ट्रेच करके रिसाइज भी नहीं कर पाएगा। लॉक कर दिया है अपन ने फ्रेम को, ठीक है। फ्रेम को लॉक कैसे करा जाता है, यूजर को रिसाइज करने से कैसे रोकते हैं, उस पर ध्यान दीजिए। बहुत सिंपल है, आपको अपने फ्रेम पे राइट क्लिक करना है। कैसे करेंगे फ्रेम पे राइट क्लिक? कैसे करेंगे फ्रेम पे राइट क्लिक? जवाब दें। अगर आपको लग रहा है सर ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है, यहीं से कर देंगे, तो आप गलत सोच रहे हैं। इस समय जो मेरे सामने आ रही है स्क्रीन, ये फ्रेम है, वेरी गुड, ये फ्रेम नहीं, ये पैनल है। अगर मैं इस पर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज में जाऊंगा तो गौर कीजिए मुझे पैनल की प्रॉपर्टीज मिलेंगी और मुझे फ्रेम पे जाना है। फ्रेम इस पैनल के पीछे छुप गया है, तो यहाँ आपकी हेल्प करेगी नेविगेटर विंडो, याद रखिएगा। तो नेविगेटर विंडो में अपने फ्रेम को सेलेक्ट करें, राइट क्लिक करें, राइट क्लिक करने के बाद प्रॉपर्टीज में जाएं तो आप फ्रेम तक पहुंचेंगे और गौर से देखिए फ्रेम के अंदर आपको एक रीसाइजेबल नाम की प्रॉपर्टी मिलेगी, ठीक है। मैं स्क्रॉल करता हूं, आप बताइएगा आपको रीसाइजेबल नाम की प्रॉपर्टी दिख रही है? एक रीसाइजेबल नाम की प्रॉपर्टी दिखेगी जिसको आपको करना है अनचेक। दिखी?
ये रही वो प्रॉपर्टी जिसको हमें करना है अनचेक। मैं इस प्रॉपर्टी की बात कर रहा हूं। बाय डिफॉल्ट ये फ्रेम पे चेक्ड रहती है, जिसका मतलब है कि फ्रेम रिसाइज हो सकता है। हम नहीं चाहते हैं कि फ्रेम रिसाइज हो, तो हमें उसकी रिसाइजेबल प्रॉपर्टी को अनचेक करना पड़ेगा। ऐसा करने से फ्रेम को यूजर अपनी तरफ से रिसाइज नहीं कर पाएगा। और जहां तक फ्रेम के सेंटर पे आने की बात है, वो आपको पता ही है, वो हम ला रहे हैं by calling the method set location relative to passing it null as argument. Clear है यहां तक? चलें आगे। नेविगेटर विंडो अगर नहीं देखने को मिल रही है तो आप विंडो में जाएं, राइट, विंडो के अंदर आ जाइए, वहां आपको नेविगेटर का ऑप्शन मिल जाएगा। विंडो मेन्यू में नेविगेटर पे क्लिक कर दीजिए। चलिए आगे बढ़िए। अब अब आते हैं अपन बटन की इवेंट हैंडलिंग पे। अब मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बता दिया था इस बटन को क्या-क्या करना है। तो इस बटन को करने हैं मल्टीपल काम। सबसे पहला काम जो हमारे इस बटन को करना है वो ये करना है कि इसे चेक करना है कोई रेडियो बटन सेलेक्टेड है भी कि नहीं है। आपको याद होगा जब हमारे पास मल्टीपल ऑप्शंस में से कोई एक ऑप्शन सेलेक्ट है कि नहीं ये देखना है, तो हम जनरली एक मेथड बनाते हैं, आज भी बनाएंगे। मेथड का नाम हम रखते हैं वैलिडेट इनपुट। याद है मैंने जो डमी एप्लीकेशन आपसे डिस्कस की थी उसमें भी मैंने इस मेथड को बनाया था। अभी भी हम इस मेथड को डिजाइन कर रहे हैं। तो हम यहाँ से वैलिडेट इनपुट मेथड को कॉल करेंगे। अगर इस मेथड की रिटर्न वैल्यू फॉल्स आती है तो हम यूजर को एक एरर मैसेज देते हुए यहीं से रिटर्न कर जाएंगे। लेकिन इससे पहले कि हम ये मैसेज दें, हमें वैलिडेट इनपुट का कोड लिखना होगा। बहुत ही सिंपल कोड होगा। तो पहले नेटबीन से इसको जनरेट करा लेते हैं। नेटबीन से जनरेट कराने के लिए प्रेस करेंगे आप ऑल्ट एंटर और यहां पर लिख देंगे आप क्रिएट मेथड। तो नेटबीन्स आपको वैलिडेट इनपुट की ब्लैंक बॉडी बनाकर दे देगा। ठीक है, अब वैलिडेट इनपुट का काम बहुत ही सिंपल है। आपको चेक करना है कि अगर एक भी रेडियो बटन ऑन नहीं है तो यहां से क्या रिटर्न होना चाहिए। अगर एक भी रेडियो बटन ऑन नहीं है तो यहां से रिटर्न होना चाहिए फॉल्स। और अगर एक रेडियो बटन ऑन है, मिनिमम एक, तो आपको यहां से रिटर्न करना है ट्रू। और ऑन एक बार में एक ही हो पाएगा क्या? ऑन एक बार में एक ही रेडियो बटन हो पाएगा? यस, एक बार में एक ही रेडियो बटन ऑन हो पाएगा। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि हम रेडियो बटन के लिए बटन ग्रुप वैल्यू सेट करेंगे। अभी मैंने सेट नहीं की है फिलहाल, इसके लिए मुझे पहले बटन ग्रुप सेट कर देना होगा ताकि एक समय में एक ही रेडियो बटन को आप ऑन रख सकें। ये करने के लिए अपन बटन ग्रुप को लेकर आते हैं और उसके बाद इन चारों रेडियो बटन को सेलेक्ट करके एक साथ और इनका कॉमन बटन ग्रुप प्रॉपर्टी को सेट कर देते हैं। ये करने के लिए बटन ग्रुप में जाएंगे और यहां से सेलेक्ट कर लीजिए आप बटन ग्रुप वन। अब सब के सब म्यूचुअली एक्सक्लूसिव हो गए, एक बार में एक ही रेडियो बटन आपका ऑन रहेगा। अब आते हैं वैलिडेट इनपुट्स पे। क्या करेगा वैलिडेट इनपुट? ये सबसे पहले चेक करेगा कि जो हमारा पहला रेडियो बटन है, क्या नाम है उसका, J R B add E M P, J radio button add E M P, ये मैंने इसको नाम दिया है। डॉट is selected, double equals to false. ठीक, क्या पहला रेडियो बटन का सिलेक्शन ऑफ है? पता चला हाँ पहले का ऑफ है, तो कोड वहीं देखेगा कि क्या दूसरे का भी ऑफ है, राइट। दूसरा रेडियो बटन मैंने बनाया है search EMP dot is selected, इसको भी हम चेक करेंगे क्या ये फॉल्स है। अगर ये भी फॉल्स है तो कोड आगे बढ़कर तीसरे वाले को चेक करेगा, ठीक है, डबल इक्वल टू फॉल्स। अगर ये भी फॉल्स है, again will put an and, और हमारा तीसरा रेडियो बटन है शो ऑल ईएमपी, तो हम चेक करेंगे show all EMP dot is selected. अगर ये भी फॉल्स है, will put another and condition और चेक करा जाएगा क्या क्विट भी फॉल्स है। अगर क्विट का भी सिलेक्शन ऑफ है, सभी के सब फॉल्स हैं, तो आपकी एप्लीकेशन रिटर्न करेगी इस इफ कंडीशन से false value. So will put a return false here. और अगर इनमें से एक भी कंडीशन ट्रू है, अगर इनमें से एक भी कंडीशन फॉल्स है, सॉरी, यानी एक भी रेडियो बटन ऑन है, तो फिर हम सीधे रिटर्न कर देंगे इफ की बॉडी से बाहर आकर ट्रू। समझ आ गया कोड का लॉजिक? ठीक है, ये हो गया आपका वैलिडेट इनपुट का लॉजिक। अब ये जो वैलिडेट इनपुट है इसे कॉल करने का काम आपका डू टास्क वाला बटन करेगा। ठीक, तो अगर रिटर्न वैल्यू फॉल्स मिलती है तो फिर इसका मतलब यूजर ने कोई ऑप्शन चूज करा नहीं और सीधे बटन पे क्लिक कर दिया। तो हमें एज यूजुअल यूजर को मैसेज देना है, शो मैसेज डायलॉग, जिसमें पहला आर्ग्यूमेंट हमारा नल होगा। दूसरा आर्ग्यूमेंट यूजर को हम मैसेज जनरेट करके देंगे, please make a selection first, please make a selection first. उसके बाद एक टाइटल चाहिए आपको डायलॉग बॉक्स का, तो मैंने कह दिया नो सिलेक्शन, ये हमारा टाइटल बार पे आने वाला टेक्स्ट हो जाएगा। और हम यूजर को इन्फॉर्म कर रहे हैं तो हम आइकन लेकर आएँगे J option pane dot information underscore message. ये करने के बाद हम इससे आगे जाने की जरूरत नहीं समझेंगे, तो यहीं से कर जाएँ आप रिटर्न। ठीक है, अब मुझे बताइए अगर ये इफ की कंडीशन फॉल्स होती है, बताइए तो ये इफ की कंडीशन फॉल्स कब होगी? जब वैलिडेट इनपुट आपको ट्रू रिटर्न करेगा तब ये फॉल्स होगा। ओके, तो अगर वैलिडेट इनपुट ने आपको ट्रू रिटर्न करा तो इसका क्या मतलब है? जल्दी बोले, इसका मतलब है कोई ना कोई रेडियो बटन यूजर ने सेलेक्ट करा है। Can I say that? Yes. तो अब हम चेक करेंगे कौन सा वाला रेडियो बटन सेलेक्टेड है। इसके लिए हमारी एक इफ कंडीशन होगी जिसमें हम कहेंगे if JRB add EMP dot is selected.
अगर ऐड ईएमपी सेलेक्ट हुआ हुआ है तो हमें क्या एक्शन लेना है, जवाब दीजिए। अगर ऐड ईएमपी सेलेक्ट हुआ हुआ है तो हमें AddEmployee फ्रेम ओपन करना है, ये वाला फ्रेम क्लोज कर देना है। दो एक्शंस लेने हैं। कैसे खोलेंगे ऐड ईएमपी फ्रेम? ऑब्जेक्ट बनाकर। तो खाली ऑब्जेक्ट बनाने से काम हो जाएगा। अगर मैं कहता हूं add EMP frame, add EMP is equals to new add EMP frame, लीजिए बन गया ये ऑब्जेक्ट। अब क्या करूं ऑब्जेक्ट बनाने के बाद? फ्रेम का नाम क्या है हमारा? AddEmployee फ्रेम है, sorry. So add employee frame, add EMP is equals to new add employee frame, ये बन गया ऑब्जेक्ट। खाली इतने से बात बनेगी नहीं, तो आपको इसका सेट विजिबल करना पड़ेगा ट्रू, ठीक है। लेकिन इसके साथ साथ ये जो करंट फ्रेम है इसकी विजिबिलिटी ऑफ करनी पड़ेगी। यस, खाली विजिबिलिटी ऑफ नहीं करनी पड़ेगी, इसे हटा देना पड़ेगा मेमोरी से। और इसे मेमोरी से हटाने के लिए क्या करेंगे, आप लिखेंगे दिस डॉट डिस्पोज। दिस लिखना जरूरी है डिस्पोज के आगे? डिस्पोज मेथड से पहले दिस लिखना जरूरी है? कोई जरूरी नहीं। डिस्पोज मेथड आपकी पेरेंट क्लास का मेथड है, आपकी पेरेंट क्लास है जे फ्रेम। क्या पेरेंट क्लास के मेथड को कॉल करने के लिए डॉट लगाना पड़ता है? जरूरी होता है? सीधे लिख सकते हैं आप डिस्पोज, या फिर लिख सकते हैं आप दिस डॉट डिस्पोज। और फिर तीसरा ऑप्शन क्या है ये दोनों के अलावा? वेरी गुड, तीसरा ऑप्शन है आप लिख सकते हैं सुपर डॉट डिस्पोज, ठीक है। फिलहाल मैं दिस लिख रहा हूं ताकि आपको याद रहे ये किसको डिस्पोज करा जा रहा है। तो ये डिस्पोज करा जा रहा है करंट फ्रेम को, राइट। अब अगर ये कंडीशन फॉल्स है तो कोड यहां पर कॉपी होगा, यहां आकर आप लिखेंगे एल्स, और ये पूरा पार्ट अपन ने डाल दिया। अब जो नेक्स्ट फ्रेम आपको चेक करना है ऐड ईएमपी की जगह, वो है हमारा सर्च ईएमपी। अगर जेआरबी सर्च ईएमपी सेलेक्टेड दिख रहा है तो फिर हम यूजर को चाहेंगे Search Employee फ्रेम पे भेजें, और इसके लिए हमारा कोड होगा search employee frame add EMP की जगह search EMP is equals to new search employee frame. ये हो गया Search Employee फ्रेम। ये ऐड ईएमपी की जगह आप लिख देंगे search EMP dot set visible, और यहां से पास कर देंगे आप ट्रू। अगर ये कंडीशन भी फॉल्स है तो आएगा तीसरा एल्स इफ। ये एल्स इफ किसको चेक करेगा? ये एल्स इफ चेक करेगा शो ऑल ईएमपी को, शो ऑल ईएमपी। अगर ये सेलेक्टेड है तो फिर हम Search Employee फ्रेम पे ना जाकर कौन से फ्रेम पे जाएंगे? व्यू ऑल ईएमपी। ये मैंने अपने फ्रेम का नाम दिया हुआ है, view all employee frame. I will call it view EMP is equals to new view all employee frame.
ये हमारा नेक्स्ट फ्रेम हो गया और ये हो जाएगा view EMP dot set visible true. Okay, अगर इनमें से एक भी कंडीशन ट्रू नहीं है तो फिर कंट्रोल कहाँ जाएगा? तो फिर कंट्रोल जाएगा एल्स पार्ट में। इस एल्स में आने का क्या मतलब है? इस एल्स में आने का मतलब है यूजर ने क्विट चूज करा है। क्विट चूज करा है तो आप क्या करेंगे? क्विट चूज करा है तो सबसे पहले आप उसे एप्लीकेशन यूज करने के लिए thank you बोलेंगे, राइट? सो मैंने इसी मैसेज को कॉपी करा, इंस्टेड ऑफ दिस लाइन मैंने उसको मैसेज दे दिया thank you for using the app. ठीक है, टाइटल बार पे मैंने टाइटल डाल दिया थैंक्स और information message as it is हमने रहने दिया। इसके बाद क्या करेंगे? जवाब दीजिए। इस मैसेज को स्क्रीन पे दिखाने के बाद अगला टास्क क्या करेंगे आप? एग्जिट करेंगे। तो सिस्टम डॉट एग्जिट आएगा, गुड। और कुछ भी आएगा इन दोनों के बीच में? और कुछ भी आएगा इन दोनों के बीच में? डेटाबेस कनेक्शन को क्लोज करेंगे, करना पड़ेगा, राइट? अभी मान लीजिए कोई कनेक्शन नहीं खुला है, लेकिन एक्चुअल में जब ये प्रोजेक्ट रन होगा तो यूजर ऐड वगैरह करने के बाद जब क्विट करेगा तब तो कनेक्शन क्लोज करोगे ना आप। तो क्या लिखोगे यहाँ पर? तब आप यहाँ लिखोगे DB connection dot close connection. ये आप अपना मेथड कॉल करोगे जो फ्रेम के टर्मिनेट होने पर चलेगा। समझ आया? आया, ठीक है। अब एक बात बताइए, जो इतना लंबा चौड़ा अपन ने इफ एल्स इफ लगाया है, हर एक के अंदर ये तीन तीन लाइनों का कोड लिखा है, क्या इसे सिंप्लीफाई करा जा सकता है? कुछ पढ़ा है जावा में आपने? क्या ऐसा कर सकते हैं कि ये तीन तीन लाइनों का कोड हमारा इजी हो जाए थोड़ा? मतलब तीन और तीन छः और तीन नौ, ये जो काम नौ लाइनों में मैं कर रहा हूं ना, ये काम हमारा सिर्फ तीन लाइन में हो जाएगा। Instead of writing nine lines, we can do the same job in only three lines. Polymorphism पढ़ा है आपने? Polymorphism पढ़ा है? हम लोग सबसे पहले बाहर जे फ्रेम का रेफरेंस बना लें by writing J frame user choice frame, ऐसा कर लें। तो अब मुझे बताइए, जब मैं कहूंगा J frame user choice frame, तो हमारे प्रोग्राम में क्या डिक्लेयर हो जाएगा? जे फ्रेम का एक रेफरेंस बन जाएगा, बन जाएगा। इसको इनिशियलाइज कर दें अपन लोग नल से, ठीक है। अब ये बताइए, क्या पेरेंट का रेफरेंस चाइल्ड के ऑब्जेक्ट को पॉइंट कर लेता है? कर लेता है। तो मैं इस ऐड ईएमपी फ्रेम को हटाकर यहां user choice frame is equal to new AddEmployee frame बोल सकता हूं।
ये हटा दीजिए। फिर यही user choice frame is equal to यहाँ पे भी लगा सकते हैं सर्च ईएमपी की जगह लगा दीजिए, इन दोनों को भी हटा दीजिए, right. User choice frame is equals to new search employee frame, double equal to लग गया, सिंगल इक्वल टू। ऐसे ही अपन यहाँ कर सकते हैं, user choice frame is equal to view all EMP, ठीक है। अब ये किसी ना किसी ऑब्जेक्ट को पॉइंट करेगा। अब आप इस एल्स के बाहर निकलिए और इस एल्स के बाहर निकल कर कह दीजिए user choice frame dot set visible true और दिस डॉट डिस्पोज। क्या कहते हैं, चल जाएगा, मच बेटर। Polymorphism का सपोर्ट लीजिए, जिस भी किसी ऑब्जेक्ट को ये पॉइंट कर रहा होगा उसी का विजिबल ट्रू कर देगा और करंट फ्रेम को कर देगा डिस्पोज। तो दोनों तरीके हैं आपके पास, आप चाहें तो नॉन पॉलीमॉर्फिक तरीका ले लें, राइट, और चाहें तो आप पॉलीमॉर्फिक ले लें। बटन ग्रुप से मुश्किल होगा, बटन ग्रुप से अगर आप ये पता करना चाहेंगे तो बटन ग्रुप आपको सीधे सीधे बटन नहीं देगा। बटन ग्रुप के थ्रू आप रेडियो बटन को एक साथ क्लियर कर सकते हैं, सब कर सकते हैं। तो मैं ये समझा रहा था आपको, अगर आप इसको रेडियो बटन, अगर आप इसको बटन ग्रुप से करेंगे तो बटन ग्रुप में आपको डायरेक्ट रेडियो बटन नहीं मिलेगा, उसका काम लंबा है, तरीका लंबा है, ठीक है। चलें आगे। आप मुझे बताइए, अब हमें एक एक फ्रेम पे जाना है, तो अब हमारा अगला टास्क क्या है? अब अपन चलते हैं AddEmployee फ्रेम पे। Next job is AddEmployee frame. अब मैं आपको उसके स्टेप्स दिखा रहा हूं, आप करिए उन स्टेप्स को इंप्लीमेंट प्रॉपर तरीके से। तो ये है AddEmployee फ्रेम के अंदर जाकर करने वाली कोडिंग। जैसे ही यूजर AddEmployee फ्रेम पे पहुंचेगा, पहले तो देख लीजिए फ्रेम दिखेगा कैसा। तो यहाँ से मैं आपको रन करके दिखा देता हूँ। एप्लीकेशन आपकी रन हुई, अभी मैंने कुछ भी सेलेक्ट नहीं करा है, डू टास्क पे करा तो कोड कहेगा please make a selection first. अपन ने AddEmployee पे क्लिक करा, डू टास्क पे करा, तो ये हमारे सामने AddEmployee फ्रेम आ गया है। नाउ आई वांट यूजर इस तीन टेक्स्ट बॉक्सेस में डेटा भरे, इस बटन पे क्लिक करे तो ये डेटा जाकर डेटाबेस में स्टोर हो जाए, और अगर यूजर बैक पे क्लिक करे तो वापस हम यूजर को पिछले फ्रेम पे ले आए। ये कोड अपन को लिखना है। तो आप मुझे बताइए, सबसे पहले मैं आपको स्टेप्स दिखा रहा हूं, इन्हें करिए वर्ड बाय वर्ड फॉलो। जैसे यूजर ऐड बटन पे क्लिक करेगा, आपका प्रोग्राम ये पांच एक्टिविटीज करेगा, ठीक है। ये आपके सामने पांच एक्टिविटीज हैं, पढ़िए इन्हें ध्यान से and try writing their Java code. तो यहां भी आपको शुरुआत करनी है वैलिडेशन के साथ। तो आपका पहला टास्क क्या होगा? आपका पहला टास्क होगा आप AddEmployee फ्रेम में जाएं और वैलिडेशन करने के लिए एक मेथड बना लें। बनाना पड़ेगा।
जिसे आप अपने इवेंट हैंडलर से कॉल करेंगे, राइट। तो सबसे पहला काम इवेंट हैंडलर के अंदर से वैलिडेशन को कॉल कर लेते हैं, जिसके लिए अपन लिखते हैं boolean result is equal to followed by the method validate input. ठीक है, तो नेटबीन्स को बोल दीजिए इस मेथड का ब्लैंक स्केलेटन आपको दे दे। ये रहा इस मेथड का ब्लैंक स्केलेटन जो नेटबीन्स ने हमें बनाकर दिया है। Now tell me, इसके अंदर हमें क्या करना है, क्या चेक करना है आपको इस मेथड बॉडी में आकर? आपको ये चेक करना है कि कोई भी टेक्स्ट बॉक्स एम्प्टी तो नहीं है। अगर एक भी टेक्स्ट बॉक्स एम्प्टी है तो यहाँ से क्या रिटर्न करना है, फॉल्स। और सारे के सारे फिल है तो सारे के सारे फिल है तो यहाँ से रिटर्न करना है ट्रू। कोड बताइए। तो आप लिखेंगे if T X T E M P N O dot get text dot is empty. अगर पहला वाला टेक्स्ट बॉक्स एम्प्टी है, अगर ऐसा है, राइट, या फिर अगर पहला वाला टेक्स्ट बॉक्स एम्प्टी नहीं है तो आपका कोड चेक करेगा T X T E name dot get text dot is empty, right. Code check करेगा क्या दूसरा वाला टेक्स्ट बॉक्स एम्प्टी है, दूसरा वाला एम्प्टी नहीं है तो कोड चेक करेगा क्या तीसरा वाला टेक्स्ट बॉक्स एम्प्टी है, T X T sal dot get text dot is empty. अगर इनमें से एक भी कंडीशन ट्रू है तो हमें क्या रिटर्न करना चाहिए इस इफ से, तो हमें क्या रिटर्न करना चाहिए, तो हमें रिटर्न कर देना चाहिए यहाँ से फॉल्स। अगर ये ट्रू है तो फिर हमें जान रिटर्न करना चाहिए फॉल्स, और अगर ये सारे के सारे फॉल्स हैं तो हमें रिटर्न कर देना चाहिए ट्रू, राइट। यहां से रिटर्न हो जाएगा ट्रू। जो भी ट्रू फॉल्स होगा वो रिटर्न होकर किसके पास पहुंचेगा, जो भी ट्रू फॉल्स आप रिटर्न करेंगे वो रिटर्न होकर पहुंचेगा रिजल्ट के पास। शाबाश। अब आगे रिजल्ट में क्या करना है, अब आपको चेक करना है अगर रिजल्ट की वैल्यू फॉल्स है। ऐसे कर सकते हैं check, if not result, yes कर सकते हैं। तो अगर रिजल्ट की वैल्यू फॉल्स है तो आप ऑप्शन फ्रेम में जो मैसेज ले रहे थे वो यहाँ भी ले लें। यूजर को यही बोलना है please fill all the fields. बस इस बार बोला था आपने मेक अ सिलेक्शन, वो चेंज करके अपन बोल देते हैं please fill all the fields. ठीक है, यहाँ टाइटल डाल देते हैं इनकम्प्लीट डेटा। ठीक, और यहां से आप कर जाइए रिटर्न। ये हो गया आपका इफ वाला पार्ट। आप बताएं अगर ये इफ फॉल्स है तो इसका क्या मतलब है, डेटा भर दिया यूजर ने प्रॉपर? यस, डेटा भर दिया यूजर ने। तो क्या करना है अब आपको इफ से बाहर आकर पहला काम।
इफ से बाहर आकर पहला एक्शन आपका क्या होगा? पहला एक्शन ट्राई बनाएँगे आप। बनाएँगे? पहला एक्शन है आप ट्राई बनाएँ, ठीक है? ठीक है, पोजो इसलिए नहीं बनाएँगे क्योंकि आप भूल रहे हैं, आपके पास टेक्स्ट बॉक्सेस में डेटा अभी भी स्ट्रिंग स्टाइल में है। पोजो बनाने से पहले आपको इसे कन्वर्ट करना पड़ेगा नंबर फॉर्म में, और इस दौरान आ सकती है एक्सेप्शन, आ सकती है ना, तो ट्राई लगाना पड़ेगा। वेरी गुड, तो अब आप ट्राई ब्लॉक के अंदर जाएँ, जैसा पिछली बार आपने करा था वैसा ही तरीका मैं ले रहा हूं। यहां लिखें अपन string E M P N O is equals to T X T E M P N O dot get text. क्या मिल जाएगा? स्ट्रिंग के अंदर आ जाएगा टेक्स्ट बॉक्स का डेटा। फिर कह दें आप string e name is equals to T X T E name dot get text, ये आ जाएगा यूजर का नाम। फिर आप कह दें string e sal is equals to T X T sal dot get text, ये आपको मिल जाएगी सैलरी की वैल्यू। अब आप इन्हें कन्वर्ट करेंगे, जल्दी जल्दी बोलिए। यस, अब इन्हें करा जाएगा कन्वर्ट। किसको किसको करा जाएगा? दो को करा जाएगा। एक तो एम्प्लॉय नंबर को करा जाएगा, जिसको करने के लिए आप बोलेंगे इंटीजर डॉट पार्स आईएनटी और पैरेंथेसिस में पास करेंगे ई एम पी एन ओ। यही काम करने के लिए फिर आप डबल वैल्यू भी लेंगे और सैलरी को भी कन्वर्ट करेंगे। Double sal is equals to double dot parse double और यहां पास कर देंगे आप ई सैल। तो ये दोनों कन्वर्ट हो जाएंगे अपने करस्पॉन्डिंग न्यूमेरिक फॉर्म में। अब बताइए इसके बाद क्या करेंगे? अब जवाब है, अब बनाएंगे पोजो का ऑब्जेक्ट। शाबाश, पोजो का नाम है employee. So will say employee E M P is equals to new employee. ये बन गया पोजो का ऑब्जेक्ट। फिर क्या करेंगे पोजो का ऑब्जेक्ट बनाने के बाद? फिर क्या करेंगे पोजो का ऑब्जेक्ट बनाने के बाद? वेरी गुड, उसके कॉल करेंगे सेटर्स, और सेटर्स ना कॉल करने हो तो पैरामीटर भी पास कर सकते हैं, बिल्कुल पास कर सकते हैं। बस आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा, अगर आप डायरेक्टली पैरामीटर्स यहाँ से पास कर रहे हैं तो कंस्ट्रक्टर में आर्ग्यूमेंट्स का ऑर्डर क्या है। तो कंस्ट्रक्टर में पहले इंटीजर जा रहा है, फिर स्ट्रिंग, फिर सैलरी। वैसा ही आप यहाँ पास करें, यहाँ से पास करें पहले ई एन ओ, फिर पास करें आप ई नेम, फिर पास करें आप सैल। ये कंस्ट्रक्टर के थ्रू आपने इनिशियलाइज कर दिया, चाहते तो सेटर से कर सकते थे आप, जैसी आपकी चॉइस। ठीक है, अब बताइए अगला टास्क बन गया पोजो का ऑब्जेक्ट। अगला काम क्या है? अगला काम है डाउ का मेथड कॉल करना, जो इस पोजो ऑब्जेक्ट को लेगा और डेटाबेस में इसका रिकॉर्ड ऐड कर देगा। तो क्या स्टेटमेंट लिखूं यहाँ पे बताइए, बिना गलती के पूरा स्टेटमेंट लिखिए डाउ के मेथड को कॉल करने का। ये हमारी डाउ क्लास दिखा देता हूं मैं आपको, मेथड कौन सा कॉल करना है वो भी मैं आपको दिखा देता हूं। हमें कॉल करना है AddEmployee.
तो इस AddEmployee मेथड को यहाँ से कैसे कॉल करा जाएगा? वेरी गुड। तो आप लिखेंगे boolean response is equals to E M P DAO dot AddEmployee और पास करेंगे आप अपना ई एम पी का ऑब्जेक्ट। ऐसे ही होगा, करेक्ट। इसके बाद अब आप चेक कर लेंगे इफ रिस्पॉन्स। इफ रिस्पॉन्स का मतलब होता है if response is not equal to false. इसका मतलब डेटा सक्सेसफुली ऐड हो गया है। क्या इसका मतलब ये लिया जाए कि डेटा सक्सेसफुली ऐड हो गया है? यस, इसका मतलब यही लिया जाए कि डेटा सक्सेसफुली ऐड हो गया है। वेरी गुड। अगर डेटा सक्सेसफुली ऐड हो गया है तो हम यूजर को सक्सेस का मैसेज दे देते हैं। उसके लिए J option pane dot show message dialog, यहां बोल देते हैं रिकॉर्ड एडेड सक्सेसफुली, ठीक, और यहां मैसेज डाल देते हैं सक्सेस, ठीक है, और इंफॉर्मेशन मैसेज रहने देते हैं। अब बताइए अगर इस इफ के अंदर नहीं गए तो इसका क्या मतलब, रिकॉर्ड ऐड नहीं हुआ है? यस, अगर इस इफ के अंदर नहीं गए तो इसका मतलब रिकॉर्ड प्रॉपर तरीके से ऐड नहीं हुआ है। तो यहाँ लगा देते हैं एक एल्स पार्ट, और एल्स पार्ट के अंदर फिर एक मैसेज जो इस बार यूजर को एरर का इंडिकेशन देगा, और वो होगा please fill all the fields की जगह could not insert the record, ऊपर लिख देते हैं ट्राई अगेन, ठीक, ये आपका यूजर को मैसेज, ठीक। और क्योंकि इस बार रिकॉर्ड इंसर्ट नहीं हुआ है, इसके लिए आप मैसेज में लिख दें एरर अंडरस्कोर मैसेज। ये हो गया डेटाबेस इंटरेक्शन का रिजल्ट प्रिंट कराना, ठीक है। अब मुझे बताइए ट्राई लगाए तो इसका कैच भी आएगा? यस, अगर ट्राई लगाए तो आपको इसका देना पड़ेगा करस्पॉन्डिंग कैच। कितने कैच लगेंगे? हमारे एग्जाम्पल के अनुसार दो कैच लगने चाहिए। एक कैच लगना चाहिए नंबर फॉर्मेट एक्सेप्शन का कैच, राइट। तो एक कैच हो गया नंबर फॉर्मेट एक्सेप्शन का कैच। दूसरा किसका कैच होगा? दूसरा कैच होगा एसक्यूएल एक्सेप्शन का। तो नंबर फॉर्मेट एक्सेप्शन के कैच में जाइए और यहाँ आकर आप अपना मैसेज प्रिंट कर दीजिए। मैसेज मैं प्रिंट कर रहा हूं, please fill numeric data, please fill numeric data, ठीक है। ये यूजर को आपने मैसेज दिया, टाइटल में आपने डाल दिया एरर।
और यहाँ हो जाएगा आपका इंफॉर्मेशन की जगह एरर अंडरस्कोर मैसेज। और मैंने हमेशा कहा है जब भी एक्सेप्शन आए अपनी तरफ से प्रिंट स्टैक ट्रेस आप जरूर कॉल करें, तो ये आपको पता चले कि आपके कोड में दिक्कत हुई है तो कहाँ हुई है, क्यों आपका कोड दे रहा है एक्सेप्शन। सेकंड कैच भी बिल्कुल ऐसा ही होगा, बस मैसेज उसका डिफरेंट होगा और वो कैच होगा एसक्यूएल एक्सेप्शन का कैच। अगर एसक्यूएल एक्सेप्शन आई है तो किस कारण से आई है, जल्दी जल्दी बोलिए। अगर एसक्यूएल एक्सेप्शन आई है तो किस कारण से आई है, तो वो आई है डेटाबेस में किसी प्रॉब्लम के कारण। इसको कर लीजिए फिक्स इंपोर्ट और यहाँ पर आप मैसेज में टाइप कर सकते हैं डेटाबेस एरर, राइट, और यहाँ भी प्रिंट करा दीजिए आप स्टैक ट्रेस। ये क्लियर है। अब इतने को टेस्ट कर लेते हैं। Let's save it. फिलहाल कोई एरर तो दिख नहीं रही है। एसक्यूएल पे जाकर चेक कर लेते हैं क्या क्या रिकॉर्ड्स हमारे पास करंटली अवेलेबल हैं। So we'll log into my project, password is Java, select star from employees, order by EMPNO। ये हमारे पास इस समय छह रिकॉर्ड्स। ये भी देख लेते हैं कमांड प्रॉम्प्ट पे ओरेकल अप हुई है कि नहीं हुई है। ओरेकल अप नहीं हुई है तो मुझे उसे अप करना पड़ेगा। Very good, so server is up now. अब आप अपनी एप्लीकेशन को टेस्ट कर सकते हैं। So will start from options frame. यहां से हमने AddEmployee पे क्लिक करा, do task पे गए। फिलहाल मैंने कुछ भी नहीं लिखा और ऐड पे क्लिक कर दिया। तो as per the logic program आपको बोलेगा डेटा पूरा फिल कीजिए। ठीक है, एम्प्लॉय नंबर मैंने दिया, बैकएंड में क्या है 106 is the last one, तो मैंने यहाँ दिया 107। याद रखिएगा प्रोजेक्ट में ये सब ऑटो जनरेट होगा, समझ आ रहा है ना। एम्प्लॉय नंबर आपको नहीं देना होगा, कोड खुद जनरेट करेगा, बट अभी के लिए मैं अपनी तरफ से दे रहा हूँ। यूजर का नाम मैंने दिया मान लीजिए दिनेश, यूजर की सैलरी मैंने दे दी भोपाल। क्या होना चाहिए, हमें मिलना चाहिए प्रॉपर एरर मैसेज। जैसे ही क्लिक करेंगे आपका कोड कहेगा please fill numeric data, okay. और बैकएंड पे अगर आप जाकर चेक करें तो आपको ये भी बताया जाएगा आपसे गलती कहाँ पर हुई है, ये भी बताया जाएगा गलती प्रोग्राम की कौन सी लाइन पे हुई है। तो दिख रहा है आपको लाइन नंबर जहां प्रॉब्लम आई है, आपके AddEmployee फ्रेम का लाइन नंबर 176 है। ये सारी इंफॉर्मेशन कौन दे रहा है आपको? ये सारी इंफॉर्मेशन आपको मिल रही है वाया प्रिंट स्टैक ट्रेस। ठीक है, अब अपन इस गलती को सुधार देते हैं। यहाँ पर अपन लिख देते हैं सैलरी 45,000। ये लिखने के बाद जैसे ही आप ऐड पे क्लिक करेंगे, error in loading the driver, driver load नहीं हुआ। क्या प्रॉब्लम है? डेटाबेस हमारा प्रॉपरली कनेक्ट नहीं हो रहा है। So let's check out. Driver load करने में हाँ प्रॉब्लम ये है कि मैंने जार फाइल ऐड नहीं की है, राइट? करनी पड़ेगी ऐड। नोटिस करिए ये बैकएंड से आ रही है। मुझे कैसे पता चला कि मेरे बैकएंड के कोड में दिक्कत है? तो नोटिस करिए फिर मेरी हेल्प प्रिंट स्टैक ट्रेस ने करी। यहाँ वो सीधे सीधे मुझे बता रहा है कि डीबी कनेक्शन के अंदर प्रॉब्लम है और प्रॉब्लम आ रही है कि ड्राइवर क्लास मिल नहीं रही है। अब ड्राइवर क्लास क्यों नहीं मिल रही है? उसका रीजन है कि आपने जार फाइल ऐड नहीं की है। So let's do that first. यहाँ आएंगे, राइट क्लिक, प्रॉपर्टीज, प्रॉपर्टीज के बाद लाइब्रेरीज, लाइब्रेरी के बाद ऐड जार, और यहाँ से आप सेलेक्ट कर लें अपनी डेटाबेस की फाइल। मेरे केस में O J D B C six है तो मैंने उसे सेलेक्ट करा। इसको करा देते हैं क्लियर और फिर से एप्लीकेशन को लॉन्च करते हैं। तो अब हम ऑप्शंस फ्रेम में गए, रन फाइल करा, AddEmployee को सेलेक्ट करा, यहाँ 107 दिया, यहाँ मैंने दिनेश दिया, यहाँ मैंने दिया 45,000। अब अगर मुझसे कोई गलती नहीं हुई है तो रिकॉर्ड प्रॉपरली हो जाना चाहिए ऐड। ये मैसेज क्यों आ रहा है? कनेक्शन ओपन सक्सेसफुली, क्योंकि आप पहली बार डेटाबेस से बात कर रहे हैं, पहला कम्युनिकेशन डेटाबेस से हो रहा है, इसलिए वो मैसेज आपको मिल रहा है। अब मैं एक और रिकॉर्ड एंटर करूंगा तो फिर से आएगा डेटाबेस कनेक्शन ओपन सक्सेसफुली? नहीं, फिर से नहीं आएगा, राइट? क्योंकि वो मैसेज सिर्फ तभी आएगा जब कनेक्शन ओपन होगा और कनेक्शन डेटाबेस से कोड एक ही बार ओपन करेगा। ठीक है, यहाँ मैंने लिख दिया रविंद्र, सैलरी रविंद्र की कर दी मैंने 40,000। और अब अगर मैं यहाँ AddEmployee करता हूं तो मुझे बस एक ही मैसेज मिलेगा, रिकॉर्ड एडेड सक्सेसफुली। इतना क्लियर हुआ? बैकएंड में जाकर चेक करिए तो दोनों रिकॉर्ड हमें दिख जाने चाहिए। ये रहे आपके हाल फिलहाल ऐड करे गए दोनों रिकॉर्ड। बात समझ आई? आगे बढ़ू? चलिए अब आ जाइए बैक बटन की कोडिंग पे। बैक बटन की coding it's very very simple. क्या करना है बैक में? यहां तो कोई Polymorphism भी नहीं लगेगा, सीधे सीधे आपको ऑप्शन फ्रेम का बनाना है ऑब्जेक्ट। सही कह रहा हूं? Options frame, option frame is equals to new options frame, ये बन गया ऑप्शंस फ्रेम का ऑब्जेक्ट। और क्या करना है फिर? फिर इसको कर देना है ओपन और करंट फ्रेम को कर देना है डिस्पोज। तो option frame dot set visible true और दिस डॉट डिस्पोज। तो पहुंच जाएंगे हम वापस। यस, पहुंच जाएंगे अपन वापस। कहां पहुंच जाएंगे? वापस पहुंच जाएंगे ऑप्शंस फ्रेम पे। इतना क्लियर हुआ?
वेरी गुड। अब आ जाइए सेकंड वाले फ्रेम पे। सेकंड वाला फ्रेम है हमारा एम्प्लॉय को सर्च करने वाला फ्रेम। तो आ जाइए Search Employee फ्रेम पे। Search Employee फ्रेम में अब आपको क्या टास्क करना है, चलिए अब आ जाइए सर्च की थ्योरी पे। पढ़ लीजिए जरा सर्च की थ्योरी, पढ़िए ध्यान से। ये हमारे Search Employee फ्रेम के लॉजिक से रिलेटेड थ्योरी। तो बताइए अब ये आ गए हम सर्च पे। सबसे पहला काम Search Employee में आपको क्या करना है? सबसे पहला काम Search Employee में आपको ये चेक करना है कि यूजर ने टेक्स्ट बॉक्स के अंदर डेटा फिल भी करा है कि नहीं करा है, है ना। वैलिडेट इनपुट की जरूरत नहीं है अपूर्व, क्योंकि एक ही टेक्स्ट बॉक्स है ना, तो मैं वैलिडेट इनपुट मेथड अलग से बना नहीं रहा हूं। समझ आ रहा है सबको? एक ही टेक्स्ट बॉक्स वैलिड करना है ना, तो उसके लिए अलग से मेथड बना के क्या करेंगे, यही कर लेते हैं, राइट। तो पहला टास्क क्या होगा? पहला टास्क होगा string E M P N O is equals to T X T E M P N O dot get text. आ जाएगा हमारे पास डेटा, आ जाएगा। फिर इसके बाद क्या करें? फिर इसके बाद अपन इफ लगाकर चेक करें कि कहीं ये एम्प्टी तो नहीं है। अगर ये एम्प्टी है, if E M P N O dot is empty, तो फिर एज यूजुअल हमारे दो मैसेजेस, जिसमें हम यूजर को क्या बोलने वाले हैं, जिसमें हम यूजर को ये मैसेज देने वाले हैं कि वो डेटा प्रॉपरली फिल करे। तो ये हो गया हमारा जे ऑप्शन पेन, और मैसेज में आ गया please input numeric data only. ये हो गया इफ, ये हो गया मेथड बॉडी का ब्रेस, ये एक ब्रेस हमारा एक्स्ट्रा क्यों आ रहा है, क्या गड़बड़ हो रही है जे ऑप्शन पेन, ये सब होता है ब्रेसेस की गड़बड़ी के कारण। तो ये पूरा हटाकर राइट वापस। सो अब हम लिखेंगे if E M P N O dot is empty, अगर ऐसा है तो फिर J option pane dot show message dialog. As usual हमारे तीन काम, यहाँ यूजर को आप मैसेज देंगे प्लीज इनपुट एम्प्लॉय नंबर, यहाँ आ जाएगा टाइटल बार में आपका मैसेज will say error, और यहाँ आप यूजर को दे देंगे icon J option pane dot let's say error underscore message, और यू वांट इंफॉर्मेशन मैसेज तो आप वो भी कर सकते हैं। और यहाँ से कर जाइए रिटर्न। बताइए यहाँ तक क्लियर है? इसमें तो कुछ है नहीं टेंशन, ठीक है। आप मुझे बताइए अगर इस इफ में नहीं गए तो इसका मतलब यूजर ने डेटा फिल कर दिया है? यस, इसका मतलब यूजर ने डेटा फिल कर दिया है। अगर डेटा फिल कर दिया है तो आप ट्राई शुरू कर दें। यस, क्योंकि आप कन्वर्ट भी करना है तो भी एक्सेप्शन आएगी, डेटाबेस से बात करेंगे तो भी एक्सेप्शन आ सकती है। तो यहाँ अपन लिखेंगे I N T E N O is equals to integer dot parse I N T, और पैरेंथेसिस के अंदर ये हो जाएगा parse I N T, parse I N T में आ जाएगा हमारा E M P N O, ये हमारे पास आ गया एम्प्लॉय नंबर। अब हमें कॉल करना है डाओ का मेथड करना है, तो ये रही आपकी डाओ जिसका मेथड आपको कॉल करना है। तो आप लिखेंगे employee E is equals to E M P DAO dot find employee by I D, pass कर देंगे आप उसे एम्प्लॉय का नंबर, एम्प्लॉय के इंपोर्ट करवा लीजिए। अब बताइए आगे, आगे का काम और सिंपल है। अब आपको फाइंड एम्प्लॉय बाय आईडी की तरफ से क्या-क्या मिल सकता है? फाइंड एम्प्लॉय बाय आईडी की तरफ से आपको क्या-क्या मिल सकता है? या तो हमें मिलेगा एम्प्लॉय ऑब्जेक्ट और या हमें मिलेगा नल। वेरी गुड। नल का मतलब क्या है? नल का मतलब है इस एम्प्लॉय की कोई एंट्री डेटाबेस में नहीं है। तो अब हम यहाँ पर ट्रू फॉल्स ना चेक करके चेक करने वाले हैं E double equals to null. समझ आ रहा है, है ना? और अगर E double equal to null condition true है तो फिर हम लोग यूजर को मैसेज देंगे J option pane dot show message dialog, यहां आ जाएगा नल, यहां आ जाएगा हमारा message no record of employee ID plus E M P N O और ई एन ओ हमारे पास है प्लस प्रेजेंट। ये यूजर को आपका मैसेज, ठीक है, टाइटल बार में रिकॉर्ड नॉट फाउंड, ये आपका टाइटल, और क्योंकि this is just a message to the user, J option pane dot information underscore message, ठीक है, ये आप इफ के अंदर करेंगे, ठीक है, और यहां से कर जाएंगे अपन रिटर्न। अब अगर इस इफ में नहीं गए तो इसका क्या मतलब है? रिकॉर्ड मिल गया, रिकॉर्ड मिल गया तो क्या करना है? क्या करना है? गेटस कॉल करके कहां दिखाना है? टेक्स्ट बॉक्सेस में।
Txt ename dot set text parameter में e dot get emp name txt sal dot get text और इसके पैरामीटर में क्या आएगा? तो फिर याद कीजिए, इसको कन्वर्ट करना होगा आपको स्ट्रिंग में। और किसी भी डेटा को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करते हैं तो स्ट्रिंग क्लास एक मेथड प्रोवाइड करती है, जिसका नाम होता है वैल्यू ऑफ़। चल जाएगा अब? यस तो अब आपको मिल जाएगा टेक्स्ट बॉक्स के अंदर दोनों का डेटा। एज यूजुअल इस ट्राई का भी लगाना पड़ेगा आपको करस्पॉन्डिंग कैच। कैच यहाँ यही वाला लगेगा। तो मैं AddEmployee के दोनों कैच कॉपी कर रहा हूँ, क्योंकि वो हमारे इधर भी काम आएँगे। तो ये आपने कॉपी करा, यहाँ अपन ने कर दिया पेस्ट। ठीक है, यूजर को अभी भी हम ये बोलने वाले हैं प्लीज एंटर न्यूमेरिक वैल्यू, और डेटाबेस में कोई प्रॉब्लम आई तो अभी भी बोलने वाले हैं डीबी एरर। बताएँ यहाँ तक क्लियर है सबको? वर्किंग समझ आ रही है? ठीक है, अब इसकी भी कर लेते हैं टेस्टिंग। बस इसमें दो चीजें हमें और सुधारनी पड़ेंगी, वो आप टेस्ट करेंगे तो ही आपको क्लियर होगा। और वो दो चीजें क्या है ध्यान दीजिएगा। शुरुआत करते हैं अपन ऑप्शंस फ्रेम से। एक बार फिर से इस बार ऑप्शन फ्रेम में चूज करते हैं Search Employee. तो हम Search Employee में पहुंचे, बिना कुछ दिए क्लिक करा तो कोड ने कह दिया प्लीज इनपुट एम्प्लॉय नंबर। मैंने एम्प्लॉय नंबर पास करा 105 है हमारे पास 105 का रिकॉर्ड डेटाबेस में? यस। तो सुनील और 60,000 हमारे टेक्स्ट बॉक्सेस में आ जाना चाहिए अगर सब कुछ सही जा रहा है तो। तो जैसे क्लिक करा, कनेक्शन ओपन हुआ, प्रोग्राम ने दिखा दिया सुनील और 60,000। अब मैं 105 की जगह 501 दूंगा तो क्या आएगा? 501 दूंगा तो प्रोग्राम बोल देगा no record of employee 501 present. लेकिन नोटिस करिए बैकग्राउंड में सुनील का रिकॉर्ड दिख रहा है, ये थोड़ा सा अजीब है ना। रिकॉर्ड नॉट फाउंड तो आ रहा है, बिल्कुल सही आ रहा है, लेकिन आप ये चेक करिए बैकग्राउंड में सुनील का रिकॉर्ड दिखना गलत है ना। इससे कैसे बचें, कहाँ चेंज कर दूं कि सुनील का रिकॉर्ड हट जाए? वेरी गुड। तो मैं जब बटन क्लिक करूं तो टेक्स्ट बॉक्स उसको क्लियर कर दूं, क्या कहते हैं? जैसे ही मैं सर्चिंग पे आऊं टेक्स्ट बॉक्स क्लियर कर दूं तो पुराना डेटा हट जाएगा। तो एक इंप्रूवमेंट मुझे ये करना चाहिए, T X T E name dot set text और यहाँ पास करनी चाहिए ब्लैंक स्ट्रिंग। ऐसे ही T X T sal dot set text और यहां भी पास करनी चाहिए ब्लैंक स्ट्रिंग। समझ आ रहा है आपको? और T X T E name पे फोकस डाल दीजिए, डॉट रिक्वेस्ट फोकस, इस पे आ जाएगा फोकस। ये भी क्लियर हुआ?
ठीक है, अब रन करिए आप, यहीं से रन कर लिया मैंने फिलहाल डायरेक्ट। अब आपने दिया अगर 103 तो डेटाबेस से कनेक्शन ओपन होगा, 103 का रिकॉर्ड आ जाएगा। 123 आपने दिया तो जब सर्च करेंगे तो नोटिस करिए बैकग्राउंड आपका इरेज भी हो जाएगा। आ रहा है समझ? इतना क्लियर? ठीक है, एक और बात, कई यूजर्स की आदत होती है इनपुट डालते वक्त स्पेस दे देना। क्या बता सकते हैं अगर मैंने स्पेस देकर 101 दिया तो क्या होगा? गलती से मैंने 101 के पहले स्पेस डाल दी तो आपका प्रोग्राम मुझे बोलेगा प्लीज फिल न्यूमेरिक डेटा। बिल्कुल सही, क्योंकि ये नंबर फॉर्मेट एक्सेप्शन हो जाएगा, है ना। मैं चाहता हूं अगर इतनी सी गलती है यूजर की तो हम इसे एक्सेप्शन ना माने। कुछ कर सकते हैं? वेरी गुड। तो जब हम एम्प्लॉय नंबर उठा रहे हो तो डॉट लगाकर ट्रिम लगा दें। ट्रिम लगाने से ये होगा कि गलती से आगे पीछे अगर कोई स्पेस यूजर ने छोड़ दी है तो प्रोग्राम उसे इग्नोर कर देगा। आ रहा है समझ? तो ये आप ट्रिम वाला तरीका हर न्यूमेरिक इनपुट में ले सकते हैं। ये आप AddEmployee में भी ले सकते थे, जहां सैलरी ले रहे थे और एम्प्लॉय नंबर ले रहे थे, तो वहां भी मैं ये एक्स्ट्रा चीज ऐड कर देता हूं ताकि हमें एक्सेप्शंस जबरदस्ती की फेस करने को ना मिले। तो यहां भी कर लेते हैं ट्रिम, यहां भी कर लेते हैं अपन ट्रिम। ओके, समझ आई बात? ठीक है, और यहां भी ट्रिम करना चाहिए। यस, यहां भी ट्रिम करना चाहिए। क्यों करना चाहिए? क्योंकि यूजर ने सब में एक एक स्पेस बार डाल दिया तो भी कोड वैलिडेशन को पास कर जाएगा, कर जाएगा ना, क्योंकि फिर गेट टेक्स्ट आपको एक स्ट्रिंग देगा जिसमें स्पेस होगी, राइट। तो आप यहां भी एक ट्रिम इंटर कर दें, इन सब के साथ एक एक ट्रिम लगना चाहिए ताकि आपका ये एरर अगर स्पेस के कारण आ रहा है तो वो कोड हैंडल कर ले। तो सब जगह मैंने ट्रिम लगा दिया है, ठीक। तो ये हो गया आपका सर्चिंग और एडिंग का रिकॉर्ड पूरा। अब आता है लास्ट टास्क इस मिनी प्रोजेक्ट का, और वो है सारे एम्प्लॉयज का रिकॉर्ड शो करना। Again go through the algorithm first, फिर हम कोड लिखने की कोशिश पढ़िए, है ना। कुछ इनपुट इनपुट तो लेना नहीं है, तो कोई वैलिडेशन करने की आपको जरूरत नहीं है, ठीक है। तो ये है हमारा व्यू ऑल ईएमपी फ्रेम, ये हमारा मेथड शो ऑल। सबसे पहले बताइए अंदर आते ही पहला काम क्या करेंगे? इस मेथड बॉडी के अंदर आते ही पहला काम ट्राई लगेगा। क्यों लग जाएगा अंदर आते ही ट्राई? क्योंकि इस वक्त आपके पास कुछ भी नहीं है वैलिडेट करने के लिए, मानते हैं? देयर इज नथिंग रिमेनिंग जिसको आप वैलिडेट कर सकें, करेक्ट? तो ट्राई आ जाइए। ट्राई के अंदर अब आप कॉल करेंगे वो मेथड जो आपको सारे एम्प्लॉयज का रिकॉर्ड रिटर्न करेगा। कौन सा मेथड है वो? कौन सा मेथड है जो आपको सारे एम्प्लॉयज का रिकॉर्ड रिटर्न कर रहा है? आपके डाओ में कौन सा मेथड है?
हम्म ये क्या रिटर्न कर रहा है आपको? ये आपको रिटर्न कर रहा है एक कंप्लीट एरे लिस्ट। यहाँ कॉल क्या देंगे उस एरे लिस्ट को रिसीव करने के लिए? क्या लिखेंगे कि आपके पास पूरी एरे लिस्ट आ जाए? वेरी गुड, आप लिखेंगे एरे लिस्ट ऑफ एम्प्लॉय, लिखेंगे E M P list is equal to E M P DAO dot get all employees. यही होगा स्टेटमेंट। कैसे पता करेंगे कि डेटाबेस में कोई रिकॉर्ड नहीं है, टेबल खाली पड़ी हुई है? Who is going to tell you? Array list का साइज मेथड। और साइज के अलावा और भी कोई तरीका है? यस, एरे लिस्ट के पास भी एक इज एम्प्टी होता है, होता है? तो आप चाहें तो लिख दें if E M P list dot size right double equal to zero, ऐसे चेक कर सकते हैं। या ई एम पी लिस्ट के पास भी ध्यान दीजिए एक इज एम्प्टी है, जो आपको ठीक लगे उससे आप पता कर सकते हैं एरे लिस्ट के अंदर रिकॉर्ड आए हैं कि नहीं आए, राइट। अब अगर एरे लिस्ट के अंदर रिकॉर्ड्स नहीं आए तो ये कंडीशन ट्रू होगी? जल्दी जल्दी बोलिए, अगर एरे लिस्ट के अंदर रिकॉर्ड्स नहीं आए तो ये कंडीशन ट्रू होगी? यस, तो क्या करें? वेरी गुड, तो आप यहाँ पर यूजर को अपना मैसेज दे दें, J option pane dot show message dialog, और क्या लिख दें यहाँ पर? वेरी गुड, यहाँ पर अपन लिख दें नल, या मैसेज दे देते हैं no record found in the database, ठीक है। यहां अपन टाइटल में डाल देते हैं एम्प्टी डेटाबेस, ये टाइटल हो गया, और यहां यूजर को आप इंफॉर्मेशन दे दें, J option pane dot information underscore message, ये यूजर को आपका जवाब। और क्योंकि कोई रिकॉर्ड है ही नहीं तो आगे जाने का कोई मतलब ही नहीं है, यहां से कर जाते हैं रिटर्न, ठीक है। आगे बोलिए, अगर इस इफ में नहीं गए तो इसका मतलब रिकॉर्ड है? इस इफ में नहीं गए तो क्या इसका मतलब ये लिया जाए कि रिकॉर्ड्स हैं? यस, इसका मतलब ये लिया जाए कि रिकॉर्ड्स हैं। तो रिकॉर्ड्स हैं तो क्या करना है? रिकॉर्ड्स हैं तो आपको सबसे पहले आपका जो टेक्स्ट एरिया है उसके अंदर कॉलम के टाइटल सेट कर देने चाहिए, कर देने चाहिए, है ना। उसके लिए हम लोग एक स्ट्रिंग बफर का ऑब्जेक्ट बना लेते हैं, string buffer S B equal to new string buffer, और मैं चाहता हूं जो आउटपुट आए उसमें कॉलम के टाइटल भी लिखे हुए आए, तो पता लगे यूजर को ये एम्प्लॉय नंबर है, ये एम्प्लॉय नेम है, ये सैलरी है, लाइक that. और ये करने के लिए मैंने लूप में जाने से पहले अपेंड कॉल करा और अपेंड को टाइटल के तौर पे पास कर दिया employee number backslash T, employee name backslash T और।
एम्प्लॉय सैलरी। ये हो गए आपके तीन कॉलम्स। इतना समझ आ रहा है? ये आपके कॉलम टाइटल्स हो जाएंगे जिन्हें आपको एक ही बार शो करने की जरूरत पड़ेगी। बोल्ड कर देता हूं तो थोड़ा अलग से हाईलाइट भी होंगे। E M P N O, E M P name और E M P sal. Bold से मेरा मतलब डार्क नहीं है, याद रखिएगा, बोल्ड से मतलब है कैपिटल, ठीक है। और फिर इसके बाद आप एक न्यू लाइन डाल दें ताकि अगला रिकॉर्ड नेक्स्ट रो पे आपको दिखे। फाइन, ये हो गया आपका अपेंड का काम पूरा। अब इसके बाद बताइए नेक्स्ट टास्क क्या करें। एक और न्यू लाइन डाल देते हैं, बल्कि मैं तो कह रहा हूँ दो डाल देते हैं तो अच्छा खासा गैप आ जाएगा टाइटल और बॉडी के बीच में। अब इसके बाद आप अपना स्टार्ट करेंगे एनहांस फॉर। एरे लिस्ट पे एनहांस फॉर चल जाता है, यस। तो यहाँ आप लिखेंगे employee E colon E M P list, ये चलेगा इस पे एनहांस फॉर। और अब आपको क्या करना होगा अंदर, बोलिए जल्दी बोलिए। अब आपको एस बी पे करना होगा अपेंड। क्या अपेंड करेंगे? अब आप अपेंड करेंगे E dot get employee number, right, plus backslash T, gap देने के लिए। फिर इसके बाद plus E dot get E M P name plus backslash T plus E dot get E M P sal plus backslash N. ये हो जाएगा पूरा डेटा स्ट्रिंग बफर में अपेंड। जब बाहर निकलेंगे तो क्या करेंगे? जब बाहर निकलेंगे तो जो आपका टेक्स्ट एरिया है, मैंने उसका नाम रखा है T X T all E M P, इसके अंदर आप सेट कर देंगे ये पूरा टेक्स्ट स्ट्रिंग बफर का डेटा, जिसके लिए कहना पड़ेगा S B dot to string. बोलें, समझ आ रहा है? बोलिए बोलिए जल्दी, समझ आ रहा है? इसकी प्रॉपर्टीज थोड़ी सी चेंज कर देते हैं, फॉन्ट को थोड़ा सा अपन बोल्ड कर देते हैं और 16 का कर देते हैं, तो ये बोल्ड हो जाएगा, 16 का फॉन्ट हो जाएगा। ठीक है, इसको भी रन करके देख लीजिए। जैसे इसको आप रन करेंगे, हम्म, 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 कोड में दिक्कत है कहीं, कहाँ दिक्कत है? अच्छा, ट्राई का कैच नहीं लगाया अपन ने, सॉरी। तो आपका करस्पॉन्डिंग कैच लगेगा इन ट्राई ब्लॉक्स का। इसमें एक्सेप्शन कौन सी आने के चांसेस हैं? तो लॉजिकली सोचिए तो एक ही एक्सेप्शन आ सकती है और वो होगी एसक्यूएल एक्सेप्शन। तो वो आप किसी से भी कॉपी कर लें, Search Employee से ले आते हैं, मैसेज तो सेम ही है। तो ये कैच अपन ने कॉपी करा और इस कैच को कर दीजिए आप व्यू वाले कोड में पेस्ट। ये कैच पेस्ट हो गया, सेव कीजिए। अब कोई एक्सेप्शन नहीं है, एरर नहीं है, रन कीजिए। जैसे ही आप शो ऑल रिकॉर्ड्स पे क्लिक करेंगे, ऑटोमेटिकली डेटाबेस से सारा रिकॉर्ड आकर आपके स्क्रीन के ऊपर हो जाएगा प्रिंट। आ रहा है समझ?
कोड क्लियर है? ठीक है, नाम में गैप ज्यादा आ रहे हैं तो आप उसको हैंडल कर सकते हैं दो बैक स्लैश टी देकर, that's not a big issue. और वैसे भी हमें ये चीज़ प्रॉब्लमेटिक इसलिए नहीं लगेगी क्योंकि आगे चलकर हम इसको किससे हैंडल करने वाले हैं, आगे चलकर हम टेक्स्ट एरिया की जगह जे टेबल लेने वाले हैं। जब जे टेबल लेंगे तो ये जो आपको अनअलाइन डेटा दिख रहा है रविंद्र का, वो प्रॉब्लम भी आपकी सॉल्व हो जाएगी। आ रही है ना मेरी बात समझ? इसलिए इस पे ज्यादा ध्यान मत दीजिएगा, ये अनअलाइन डेटा पे। This can be easily handled via J table. J table में सब अपने अपने कॉलम में आएँगे। फिलहाल कोड क्लियर है, वर्किंग क्लियर है आपको, राइट? और अब इनमें जितने बैक बटन्स हैं उन बैक बटन में सब में अपन को ये वाला कोड डालना है, तो वो मैं कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। तो ये हो गया हमारा back button. This code will be copied and pasted in every frame. ठीक है, तो ये हमारा सर्च है, सर्च के पास भी एक बैक बटन है, उसमें भी यही कोड कॉपी पेस्ट होना है। ये ViewAllEmployee है, उसमें भी एक बैक बटन है, उसमें भी यही कोड होना है, कॉपी और पेस्ट। यहां तक समझ आ रहा है? पॉइंट क्लियर? अब आपके हैं दो टास्क, वो मैं आपको बता ही चुका था। अब मैं आपको उसका यूआई एल्गोरिदम सब लिख के दे रहा हूं, कोड आपको बना के लाना है। ठीक, अब आपको ऑप्शन फ्रेम के अंदर दो नए ऑप्शंस ऐड करने हैं, सुन लीजिएगा ध्यान से, अपडेट और डिलीट। यह है अपडेट की विंडो। नोटिस करिए, अपडेट में यूजर एम्प्लॉय नंबर लिखने के बाद क्या करेगा? अपडेट में यूजर एम्प्लॉय नंबर लिखने के बाद क्या करेगा? यूजर एम्प्लॉय नंबर लिखने के बाद एंटर स्ट्राइक करेगा। और ये जो एंटर है ना, ध्यान दीजिएगा, ये जो एंटर है इसके स्ट्राइक होते ही जावा में फायर होता है एक्शन परफॉर्म। इस बार आपको पहली बार कौन सा इवेंट हैंडल करना है? इस बार आपको पहली बार कौन सा इवेंट हैंडल करना है? इस बार आपको पहली बार टेक्स्ट बॉक्स का हैंडल करना है एक्शन परफॉर्म। आज तक आपने एक्शन परफॉर्म किसका हैंडल करा है? आज तक आपने एक्शन परफॉर्म बटन का हैंडल करा है। बट याद रखिएगा, अगर यूजर टेक्स्ट बॉक्स में एंटर प्रेस करता है तो इस एंटर के लिए भी याद रखें एक्शन परफॉर्म फायर होता है। समझ आ रही है मेरी बात? ठीक है, तो यूजर यहां पर एम्प्लॉय नंबर डालेगा, एम्प्लॉय नंबर डालकर एंटर प्रेस करेगा। जैसे ही वो एंटर प्रेस करेगा, दो में से एक काम होने चाहिए, या तो पूरा रिकॉर्ड आ जाना चाहिए इन टेक्स्ट बॉक्सेस में, और या यूजर को एक मैसेज मिलना चाहिए रिकॉर्ड नॉट फाउंड। समझ आ रही है बात? एक पॉपअप आ जाना चाहिए जिसमें लिखा हुआ आ जाए रिकॉर्ड नॉट फाउंड। फिर जो भी डेटा यहां पर दिखेगा, ध्यान दीजिएगा, यहां उसने कहा 101, तो यहां आपका प्रोग्राम लेकर आया अमित और 70,000। अब यूजर इस डेटा को चेंज करेगा। ये मानकर चलिएगा कि यूजर एम्प्लॉय नंबर में चेंजेस नहीं करेगा।
ध्यान दे रहे हैं आप मेरी बात पे? यूजर ये मानकर चलिएगा कि एम्प्लॉय नंबर में चेंजेस नहीं करेगा। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि एक्चुअल प्रोजेक्ट में हम ये टेक्स्ट बॉक्स की जगह क्या ले आएंगे, टेक्स्ट बॉक्स की जगह कॉम्बो ले आएंगे, ताकि यूजर को कुछ टाइप ही ना करना पड़े, उसे सिर्फ ड्रॉप डाउन में से सेलेक्ट करना पड़े। Are you able to understand this? तो यूजर जब सेलेक्ट करेगा तो वैसे ही वो एम्प्लॉय नंबर को एडिट नहीं कर पाएगा। ठीक है, अभी के लिए आप ये मान लें कि यूजर एम्प्लॉय नंबर में चेंजेस नहीं करेगा, क्योंकि जब आप अपडेट क्वेरी चलाएंगे तो आपको वेयर क्लॉज की जरूरत पड़ेगी और वेयर क्लॉज में आपको एम्प्लॉय नंबर ही यूज करना है, और अगर उसने एम्प्लॉय नंबर बदल दिया तो क्वेरी गलत फायर हो जाएगी, किसी और एम्प्लॉय का डेटा अपडेट हो जाएगा। इसलिए हम ये रेस्ट्रिक्शन अपनी तरफ से मान रहे हैं फिलहाल के लिए कि वो एम्प्लॉय नंबर अपडेट नहीं करेगा। इसी तरह से आपका डिलीट, डिलीट में तो मैंने और सिंपल कर दिया है, कुछ नहीं करना आपको, सिर्फ यूजर यहां पर एम्प्लॉय नंबर लिखेगा, बटन दबाएगा। अगर ये रिकॉर्ड डेटाबेस में हुआ तो बटन के क्लिक होते ही डिलीट होने पर मैसेज आ जाए रिकॉर्ड डिलीटेड। अगर ये डेटाबेस में नहीं है तो मैसेज आ जाए रिकॉर्ड नॉट फाउंड। हो जाएगा। Bye bye, take care.